अस्सलाम वालेकुम, this is Mian Umer, your real estate consultant. इस टाइम मैं मौजूद हूँ lahore smart city और अगर कोई बंदा गेस कर सकता है कि ये कौन सी टैंकी है और ये मैं किस जगह पे खड़ा हूँ, तो ये थोड़ा सा मैं आपको जो है वो बताता हूँ कि lahore smart city के अंदर जो है वो इस टाइम पैनिक सेलिंग जो है वो बहुत ज़्यादा चल रही है, स्पेशली Executive ब्लॉक्स के अंदर। और बहुत सारे क्लाइंट्स जो हैं वो कुछ वरिड हैं, परेशान हैं मार्केट को लेके, प्राइसेस को लेके, lahore smart city की development को लेके। और इस टाइम मैं आपको जो है एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ जो है वो मैं देने जा रहा हूँ, स्पेशली Executive ब्लॉक वालों के लिए, जिनके पास Executive ब्लॉक की जो फाइल्स हैं और वो Executive वालों ने, बहुत सारे लोगों ने जो है वो पैनिक सेलिंग की है, अपनी फाइलें जो हैं, अपने प्लॉट्स जो हैं, अब वो फाइल्स नहीं हैं, वो बैलेटेड प्लॉट्स हैं, उनको उन्होंने माइनस के अंदर बेचा है। जितनी प्राइस उन्होंने पे की हुई थी ऑन तो क्या मिलना, उन्होंने पैनिक सेलिंग के अंदर अपना प्रिंसिपल अमाउंट भी जो है वो उन्होंने गंवाया है। तो मतलब कि ऐसे वो हम काफ़ी टाइम से जो है वो मना कर रहे थे कि इस तरीके से जो है वो आप लोग ना करें और पैनिक सेलिंग जो है वो स्पेशली ना करें, थोड़ा सा टाइम दें, चीज़ें जो हैं वो बेहतर होती हुई नज़र आएंगी। लेकिन बहुत सारे लोगों ने जो है वो अपना नुकसान किया। अब इंशाअल्लाह ताला वो लोग जो हैं वो पछताएंगे कि हमने जो है वो क्या मतलब कि जुल्म किया है अपने ऊपर, क्योंकि पैसा और एसेट जो है वो बहुत कम जो है वो आजकल के दौर में जो है वो बनता है और बड़ी मुश्किल से बनता है।
वो तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वहाँ अर्बन सिटी lahore जो है वो मेन जीटी रोड के ऊपर अपना चार मरला कमर्शियल लॉन्च कर रहा है। क्या कहा? पैसे डूब जाएंगे, फ्रॉड है ये। तुम वही फजूल आदमी हो जिसने जब स्मार्ट सिटी ने अपना कमर्शियल लॉन्च किया था तुमने तब भी यही बात की थी कि ना खरीदो, पैसे डूब जाएंगे, फ्रॉड है ये, फलाना है, ढमकाना है। लेकिन उसी चार मरला कमर्शियल से, उसी कमर्शियल पेमेंट प्लान से लोगों ने लाखों नहीं बल्कि अरबों रुपए कमाए। फिर तुम आ जाते हो हमारे पास कि यार मुझे बगैर ऑन के जो है वो कमर्शियल दे दें। क्यों? तुमने साथ छोटी का तो अभी जाओ, जाके अर्बन सिटी lahore जो मेन जीटी रोड के ऊपर चार मरला कमर्शियल लॉन्च करने जा रहा है वहां पे जाके इन्वेस्ट करो ताकि छोटी का रिश्ता किसी अच्छी जगह पे कर सको।
तो इस टाइम जो सबसे बड़ी जो न्यूज़ ये है कि lahore smart city का जो Executive west है, Executive west जो ओवरसीज़ वन था, Executive वन था, वहाँ पे जो है वो Development Start कर दिया है सोसाइटी ने। आज जो है वो एक दुआइया तकरीब हुई है यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पे बाकायदा जो है वो मशीनरी को लाया गया और मशीनरी से जो है वो यहाँ पे काम स्टार्ट कर दिया गया है। तो ये बहुत बड़ी जो है वो न्यूज़ है उन तमाम क्लाइंट्स के लिए, उन तमाम लोगों के लिए जिनके पास Executive west की फ़ाइल्स हैं। Executive west की जो लोकेशन है वो मैं आपको इधर साथ बता भी दूंगा। इसके ऊपर मैं खड़ा हूँ इस टाइम, इसके सराउंडिंग में क्या है मैं वो भी आपको जो है वो दिखाऊंगा। और सराउंडिंग में जो है वो ये पानी वाली टैंकी Executive west के अंदर किस जगह पे है वो भी मैं आपको साथ नक्शे में जो है वो इंडिकेट कर दूंगा। और दूसरा ये कि मैं इसके साथ साथ आपको चीज़ें बताऊंगा कि सोसाइटी जो है वो आज हमारी थोड़ी सी जिन लोगों से बात हुई मैनेजमेंट से कि कौन सा एरिया जो है वो डेवलप करने जा रहे हैं और कहाँ से लेके कहाँ तक एरिया डेवलप होगा, वो सारी डिटेल जो है वो आपको इस वीडियो में मिलेगी। सो आप इस वीडियो को लाजमी एंड तक देखिएगा, ये इंशाल्लाह आपको आपके जो है वो चौदह तबक जो है वो रोशन हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला Executive west की वीडियो देख के। और आने वाले चार से छः महीनों के अंदर यहाँ पे आपको बिल्कुल नक्शा जो है वो चेंज नज़र आएगा। तो अभी जो है वो मैं आपको एक राउंड देता हूँ, ये जो पानी वाला टैंक है इसकी सराउंडिंग थोड़ा सा समझाता हूँ मैं आपको। साथ में जब इसको मैं एडिट करूँगा तो साथ में जो मैप है वो भी साथ अटैच करूँगा और बताऊँगा कि ये सामने वाला एरिया कौन सा है, लेफ़्ट राइट आगे पीछे जितना भी एरिया है इस वाटर टैंक के साथ साथ वो सारा एरिया जो है वो मैं आपको समझाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो जो है वो आपको टाइमली मिल सके। तो हम लोग lahore smart city का जो है वो विजिट्स करते रहते हैं, टाइम टू टाइम जो है वो हम लोग चीज़ों को देखते रहते हैं कि सोसाइटी किस तरीके से जो है वो मैनेज कर रही है। तो इस इसमें सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आपने लाहौर के एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इन्वेस्टमेंट की है, लाहौर के बहुत बड़े प्रोजेक्ट के अंदर आपने चीज़ ली है, आपने किसी समोसे पकौड़े की दुकान से समोसे पकौड़े नहीं लिए आपने। इसलिए जो मैनेजमेंट कह रही है, जिस तरीके से हम लोग आपको मशवरा देते हैं कि आप इस तरीके से लेके चलें चीज़ों को, तो काइंडली अपनी चीज़ों को जो है वो उस हिसाब से लेके चला करें, अदरवाइज़ आप लोग अपना नुकसान करेंगे और बहुत ज़्यादा नुकसान करेंगे आप लोग अपना। सो इसलिए जो है ये कोई छोले भटूरे नहीं है, ये कोई पकौड़े समोसे की दुकान नहीं है। lahore smart city एक ब्रांड है, lahore smart city जो है वो डिलीवर करना जानता है। सो, इसलिए जो है वो हम लोग मना कर रहे थे कि जी Executive के अंदर ओवर सेलिंग, पैनिक सेलिंग ना करें, पैनिक सेलिंग ना करें, क्योंकि जितनी फाइल्स थी उतने बैलेटेड प्लॉट्स और उतने ही ऑन ग्राउंड प्लॉट्स मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। कोई बंदा ऐसा नहीं रहेगा जो बंदा ये कह सके कि जी मुझे मेरे पास बैलेटेड प्लॉट था और मेरी ज़मीन के ऊपर जो है वो लिटिगेशन थी और मुझे पाँच साल बाद दस साल बाद जो है वो मुझे प्लॉट ही नहीं मिला। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दो से तीन सालों के अंदर जो है वो आपको यहाँ पे बहुत बड़ी अमाउंट के अंदर जो है वो Development देखने को मिलेगी। रोड्स इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, स्कूल, कॉलेजेस, मस्जिद, ईच एंड एवरीथिंग जो है वो आप लोगों के सामने चीज़ें रेडी होंगी। तो अभी मैं आपको जो है वो एक टूर देता हूँ कि इस वाटर टैंक के साथ साथ सराउंडिंग में जो है वो कौन सी चीज़ें हैं। आज मैं क्यों इतना कॉन्फिडेंट हूँ, क्योंकि मैंने बहुत सारी चीज़ें अपनी आंखों से देखी हैं, मैंने लैंड को देखा है, मैंने जो मैनेजमेंट के साथ डिस्कशन हुई है उसके अंदर उन्होंने बहुत कॉन्फिडेंट थी मैनेजमेंट, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोगों के बारे में कहा जा रहा था कि जी इनके पास Executive की लैंड नहीं है, इनके पास जो है वो ओवरसीज़ की लैंड नहीं है। तो स्पेशली Executive ब्लॉक को लेके जो है वो ये इस तरह के बहुत ज़्यादा र्यूमर्स थे कि जी इनके पास लैंड नहीं है।
तो आज जब मैंने चीज़ें देखी, थोड़ी सी चीज़ों को एनालाइज़ किया, तो जितने दावे हैं सारे के सारे जो हैं वो झूठ हैं। लैंड का कोई मसला नहीं है, लिटिगेशन किसी जगह के ऊपर नहीं है, Executive ब्लॉक में स्पेशली मैं आपको बता रहा हूँ। और जब ये काम स्टार्ट होगा, आज से जो है वो इंशाल्लाह काम स्टार्ट हो गया हुआ है और मैं दिखाऊंगा आपको, आ, कोशिश करूंगा मैं इसके अंदर जो <clears throat> स्टार्ट वाला जो सुबह जो एक सरमनी हुई है उसके अंदर के जो क्लिप्स वगैरह हैं कुछ, वो मैं आपके साथ जो है वो लाजमी शेयर करूंगा इस वीडियो के अंदर, तो आप लोगों को थोड़ा सा जो है वो आइडिया हो जाएगा। और ये Executive ब्लॉक जो है ये Executive west से लेके लाहौर सियालकोट मोटरवे तक जो है ये प्रॉपर जो है वो पूरा एरिया जो है वो डेवलप करने जा रही है lahore smart city. Executive west का जो एरिया है, Executive west के अंदर Executive west का एरिया है, उसके आगे जो है वो Executive सेंट्रल है। Executive सेंट्रल के अंदर ई ब्लॉक, एफ ब्लॉक, ये सारा का सारा जो है ये आप लोगों को आने वाले कुछ महीनों के अंदर जो है ये आपको वहाँ पे मशीनरी से काम होता हुआ नज़र आएगा। और इंशाअल्लाह ताला आपको टाइम टू टाइम जो है वो दिखाएंगे भी चीज़ें कि कौन से एरिया के अंदर जो है वो किस तरीके से काम हो रहा है। सो मैं फिर से आप लोगों को वार्न कर रहा हूँ, फिर से आप लोगों को जो है वो एक भाइयों वाला मशवरा है कि अपनी Executive ब्लॉक की फ़ाइल्स को कभी ना सेल करें, अभी बिल्कुल ना सेल करें। ये आपके प्लॉट्स हैं, फाइल्स नहीं है, बैलेटेड प्लॉट्स नहीं है, ये आपके ऑन ग्राउंड प्लॉट्स हैं। इंशाअल्लाह ताला आने वाले कुछ टाइमों के अंदर, टाइम के अंदर जो है वो आप लोगों को यहाँ पे अपने प्लॉट्स जो हैं वो ऑन ग्राउंड मिलेंगे। और आज जो वहाँ पे प्राइस चल रही है यहाँ पे 18 से 20-22 लाख के दरमियान, यही प्लॉट आपके 40 से 60 लाख रुपए के होंगे। और उस टाइम आज के इस टाइम जो वेट करेगा, इस टाइम जो चीज़ों को जो है वो होल्ड करेगा, वो कल को जो है वो गोल्ड कमाएगा। आज की मिट्टी कल का सोना, ये lahore smart city ने बहुत जो है वो ज़बरदस्त तरीके से साबित किया है कि हम आज की मिट्टी को कल का सोना बना के दिखाते हैं। और इन्होंने हमेशा जो है वो चीज़ों को बना के दिखाया है, लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाया है यहाँ से। तो अभी जो है एक ये काफ़ी लेंथी हो गई है वीडियो, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है वो मैं आपको प्रॉपर जो है वो इसकी Development दिखाऊंगा, यहाँ से कितना एरिया है, कौन सा एरिया है Executive west का, और कहाँ से जो है वो काम स्टार्ट होगा, किस तरीके से चीज़ों को थोड़ा सा जो है वो सोसाइटी लेके जाएगी। तो इंशाअल्लाह ताला जो है वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है वो आप लोग ज़रूर उसका वेट करिएगा। इंशाअल्लाह इस वीडियो के बाद जो है वो नेक्स्ट वीडियो Development की आप जो है वो अपलोड होगी और आप लोगों को जो है वो सारी चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाएंगी अपने Executive ब्लॉक के हवाले से कि सोसाइटी जो है वो क्या कर रही है, किस तरीके से काम कर रही है, और जिन लोगों ने बेवकूफ़ी की है अपनी Executive की फ़ाइल्स बेच के, वो इंशाअल्लाह ताला उनको जो आज की प्राइसेस हैं वो आने वाले डेढ़ से दो सालों के अंदर वो प्राइसेस नहीं मिलेंगी। So this is Mian Umer signing off. अल्लाह हाफिज़।